कि class 12th physics का जो टॉपिक है हम लेकर के आए हैं, वो लेकर के आए हैं हम, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे ट्रांसफार्मर के बारे में, ठीक है। तो आज हम इस वीडियो में समझेंगे कि ट्रांसफार्मर क्या होता है, कितने प्रकार के ट्रांसफार्मर होते हैं, कैसे ट्रांसफार्मर काम करता है, हमारे घरों में लाइट कैसे आती है। जो पावर हाउस होता है, पावर हाउस से ट्रांसफार्मर में लाइट आती है और फिर ट्रांसफार्मर के बाद में हमारे घरों में लाइट आती है। तो ये पूरी प्रक्रिया होती कैसे है, इसके पूरा प्रोसेस कैसे होता है, क्या इसका स्ट्रक्चर होगा, कितने टाइप्स के आपके ट्रांसफार्मर होंगे, ये सब वगैरह वगैरह इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर वीडियो को पसंद आए, वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। एंड तक अगर आप लोग बने रहते हैं इस वीडियो में तो आपको एक एक चीज एकदम क्लियर होगी कि एक्चुअली में ट्रांसफार्मर कैसे काम करता है। और अगर इस वीडियो को आपने पूरा देख लिया तो कभी भी आप ट्रांसफार्मर के बारे में आया हुआ कोई भी क्वेश्चन कभी भी नहीं भूल सकते और बोर्ड एग्जाम के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण होता है। चाहे वो यूपी बोर्ड की बात करें हम, चाहे वो cbseboard की बात करें, चाहे किसी भी बोर्ड की अगर हम बात करें, तो ये ट्रांसफार्मर एक ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो हमेशा काम आने वाला टॉपिक है। प्लस बोर्ड एग्जाम में तो देखिए आता ही आता है, लेकिन बाकी और भी चीजों में ये बहुत महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट और बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक होता है, ठीक। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करने वाले हम लोग कि ट्रांसफार्मर किसे कहते हैं। सबसे पहले आप ये समझिए। देखिए जो ट्रांसफार्मर होता है एक्चुअली में, वो ट्रांसफार्मर क्या करता है, प्रत्यावर्ती धारा के विभव को, पोटेंशियल को, जो आपका अल्टरनेटिंग करंट होता है उसका जो पोटेंशियल होता है उसको चेंज करने का काम आता है। यानी हम ऐसी परिभाषा लिख सकते हैं कि एक ऐसा उपकरण या एक ऐसी युक्ति जिसकी सहायता से प्रत्यावर्ती धारा का जो विभव होता है उसमें हम परिवर्तन कर सकते हैं, उसको हम ट्रांसफार्मर कहते हैं, ठीक है। दूसरी बात आप ये याद रखेंगे, स्टेप बाय स्टेप देखिए हम एक एक चीज समझाने की कोशिश करेंगे और आपको एक एक चीज समझना है। अगर आप वीडियो पर एंड तक बने रहते हैं तो न जाने इसमें से कम से कम आप 20 से 25 क्वेश्चन और 30 क्वेश्चन बना लेंगे कम से कम। तो कम से कम आपको एंड तक देखना चाहिए इस वीडियो को, ऐसा हमारा मानना है, ठीक है। जो ट्रांसफार्मर है वो ट्रांसफार्मर दो प्रकार के होते हैं। पहली चीज आप ये समझिए, जो म्यूचुअल इंडक्शन होता है आपका, म्यूचुअल इंडक्शन जो होता है इस पर आधारित होता है ट्रांसफार्मर। यानी ट्रांसफार्मर, अगर एक क्वेश्चन ये बनता है कि ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर आधारित होता है या किस घटना पर कार्य करता है, तो हम कहते हैं कि अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है, यानी कि म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है ट्रांसफार्मर, राइट। अब ट्रांसफार्मर होता कितने प्रकार का, कैसे काम करता है, ये अभी हम बताएंगे। ट्रांसफार्मर कितने प्रकार के होते हैं, तो ट्रांसफार्मर होते हैं दो प्रकार के। एक होता है आपका step up step up transformer, ट्रांसफार्मर और दूसरा होता है step down transformer. ठीक है, Step up transformer क्या करता है, इस बात को जरा समझिए। हमने आपको बताया कि जो अल्टरनेटिंग आपका जो आपका अल्टरनेटिंग करंट होता है, अल्टरनेटिंग करंट के पोटेंशियल को चेंज करता है। ठीक है, तो अल्टरनेटिंग करंट का जो पोटेंशियल है वो लो भी हो सकता है और हाई भी हो सकता है। ठीक, तो जो आपका Step up transformer होता है वो क्या करता है, लो पोटेंशियल, जो आपका पोटेंशियल है वो लो होगा, लो पोटेंशियल, शॉर्ट में हम लिख रहे हैं low potential plus alternating current जो होता है यानी कि एसी, और वो कैसा, हाई करंट, यानी लो पोटेंशियल और हाई अल्टरनेटिंग करंट को ये डाइवर्ट करता है high potential plus low electric current में। यानी कि हम कहें कि अगर Step up transformer यानी कि ऊंचाई ट्रांसफार्मर किसे कहते हैं, तो बेटा ऊंचाई ट्रांसफार्मर वो ट्रांसफार्मर होता है जो निम्न विभव की प्रबल प्रत्यावर्ती धारा को उच्च विभव की दुर्बल वैद्युत धारा में बदल देता है, यह बदलने के काम आता है, उसको हम Step up transformer यानी कि ऊंचाई ट्रांसफार्मर कहते हैं। ठीक है, और अगर हम बात करें कि अपचाई ट्रांसफार्मर यानी step down transformer किसे कहते हैं, तो step down transformer का मतलब ये होता है कि जो हाई पोटेंशियल, जो high potential plus low electric sorry alternating current को डाइवर्ट करता है low potential plus high electric current में। ठीक है, तो जो high potential plus low alternating current को low potential plus high electric current में चेंज कर देता है, उसको हम step down transformer कहते हैं। तो इस तरीके से दो प्रकार के ट्रांसफार्मर होते हैं, एक को हम उच्चाई ट्रांसफार्मर कहते हैं और दूसरे को हम अपचाई ट्रांसफार्मर कहते हैं। ये बात क्लियर है। अब हम चलते हैं कि ट्रांसफार्मर का कंस्ट्रक्शन हम कैसे करेंगे, ट्रांसफार्मर को बनाते कैसे हैं। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, हम पतली पतली पत्तियों को, देखो आपको लास्ट तक वीडियो को देखना है, ये हम बार बार कह रहे हैं, तभी आपको सारी चीजें वन बाय वन क्लियर होंगी और बहुत अच्छे से क्लियर होंगी। हम क्या करते हैं, पतली पतली पत्तियां लेते हैं और पतली पतली पत्तियों को एक के ऊपर या तो आयताकार या फिर गोलाकार एक पटलित क्रोड बनाते हैं, लोहे पटलित क्रोड जिसे हम लेमिनेटिंग कोर बोलते हैं। ये आपका लेमिनेटिंग कोर है जिसमें जो पत्तियां होती हैं वो आइसोलेटेड होती हैं, यानी पृथक्कृत होती हैं, अलग-अलग होती हैं। ठीक है, तो हमने एक लेमिनेटेड कोर बनाया यानी कि क्रोड बनाया।
इसके बाद क्या करते हैं हम, तांबे की बनी दो कुंडलियों को, हमने तांबे से दो कुंडलियां बनाई, कॉइल बनाई, और एक कॉइल में इसमें विशेषता ये होती है कि एक कॉइल जो होती है उसमें फेरों की संख्या कम होती है, लेकिन तार मोटे लगाए जाते हैं। क्यों लगाए जाते हैं और ऐसा क्यों करते हैं यह भी हम आपको बताएंगे। दूसरी कुंडली होती है जिसमें फेरों की संख्या अगर बहुत ज्यादा है तो तार पतले पतले लगाए जाते हैं, और वो क्यों किए जाते हैं ये भी हम अभी आपको बताएंगे। ठीक है, तो ये दो चीजें आप समझ में आई। अच्छा, अब समझिए, ये हमने एक क्रोड ले लिया यानी कोर ले लिया, और एक हमने प्राथमिक कुंडली यानी प्राइमरी कॉइल मान लिया, दूसरे को सेकेंडरी कॉइल मान लिया। इसमें जो फेरों की संख्या है वो ज्यादा है और तार पतले हैं, जबकि यहाँ पे फेरों की संख्या कम है और तार मोटे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ सिंपली कि ये Step up transformer है यानी ऊंचाई ट्रांसफार्मर है, क्योंकि ऊंचाई ट्रांसफार्मर में ये कैटेगरी होती है कि जिसमें प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या कम लेकिन तार मोटे होते हैं, उसे हम प्राथमिक कुंडली कहते हैं, और ये द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या ज्यादा, तार पतले होते हैं। तो इस तरीके का जो ट्रांसफार्मर होता है वो Step up transformer होता है and secondary step down transformer होता है। ठीक है, तो अच्छा, अब हम इसमें एक चीज और समझेंगे कि जो हमने लेमिनेटेड कोर बनाया, लेमिनेटेड कोर बनाने का तात्पर्य क्या था? लेमिनेटेड कोर बनाने का तात्पर्य हमारा सिंपल सा ये था कि हम ये चाहते हैं कि कोर में भंवर धाराएं उत्पन्न ना हो। भंवर धाराएं जो होती हैं वो एनर्जी का लॉस बहुत ज्यादा करती हैं, और एनर्जी के लॉस से बचने के लिए हम इसे पटलित क्रोड के रूप में क्रोड को लेते हैं, अर्थात लेमिनेटेड कोर के रूप में हम इसे लेते हैं। तो ये इस तरीके से इसकी संरचना होती है। दूसरी बात ये होता है कि जो प्रत्यावर्ती वोल्टेज, प्रत्यावर्ती धारा, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि प्रेरित विद्युत वाहक बल अर्थात स्रोत जो होता है, सोर्स जो होता है विद्युत का, उसे हम प्राइमरी कॉइल से जोड़ते हैं सबसे पहले। तो प्राइमरी कॉइल से जोड़ने का मतलब क्या होता है, ये आपकी कंस्ट्रक्शन हो गया और कंस्ट्रक्शन के बाद आपकी आती है क्रियाविधि, कार्यविधि यानी वर्किंग। ये काम कैसे करता है ट्रांसफार्मर, चाहे वो Step up transformer हो चाहे step down transformer हो, ये दोनों किस तरीके से काम करता है, वन बाय वन हम इसको समझने की कोशिश करेंगे कि Step up transformer कैसे काम करता है और step down transformer कैसे काम करता है। ठीक है, तो समझिए हमने क्या करा, हमने लिया एक विद्युत वाहक बल और उसको हमने प्राइमरी कॉइल से जोड़ दिया। जब हम इसमें प्राइमरी कॉइल से इसे जोड़ देंगे तो होगा क्या कि प्राइमरी कॉइल से जब हमने जोड़ा तो प्राइमरी कॉइल से जोड़ने के बाद प्राइमरी कॉइल में धारा प्रवाहित होने लगेगी, यानी जो प्रत्यावर्ती धारा है वो बहने लगेगी। अब जब प्रत्यावर्ती धारा बहना प्रारंभ हो जाएगी तो उससे क्या होगा कि जो धारा है यानी जो करंट है आपके पास में, करंट जो फ्लो हो रहा है साइकिल फॉर्म में फ्लो हो रहा है, तो वो हर एक साइकिल में जब करंट फ्लो होगा तो करंट फ्लो होने से प्राइमरी कॉइल जो आपकी है वो कोर से लिपटी हुई है, प्राइमरी कॉइल जो है वो आपकी कोर से लिपटी हुई है। अब जब कोर से लिपटी हुई है तो होगा क्या कि हर साइकिल में ये कोर पहले एक चक्र के दौरान एक दिशा में चुंबकित हो जाएगी, दूसरे चक्र के दौरान दूसरी दिशा में चुंबकित हो जाएगी, यानी वन बाय वन हर साइकिल में ये चुंबकित यानी मैग्नेटेड हो जाएगी। अब जब कोर मैग्नेटेड हो जाएगी तो कोर में एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाएगी। जब इसमें मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाएगी जो कि परिवर्ती है यानी बदलती हुई है, हर बार बदल रही है, तो हर बार बदल रही है। अब चूंकि हुआ ये कि सेकेंडरी जो कॉइल थी आपके पास में, वो सेकेंडरी कॉइल भी कोर से अटैचमेंट थी, सेकेंडरी कॉइल भी कोर से टच में थी। तो जब सेकेंडरी कॉइल भी कोर से लिपटी हुई है, बट है आइसोलेटेड, ये याद रखना आप लोग, लिपटी हुई है, तो इसमें जब चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन हो रहा है तो चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन होने का मतलब ये है कि बार बार ये मैग्नेटेड हो रहा है और डीमैग्नेटेड हो रहा है। कौन? कोर, ठीक। तो उससे क्या होगा कि जो सेकेंडरी कॉइल है, इस सेकेंडरी कॉइल से जो चुंबकीय फ्लक्स कनेक्टेड होता है वो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने लगेगा। बार बार चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन, चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन हो रहा है, इसलिए इसकी चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने लगेगा। चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होगा तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन जो एक इवेंट होती है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण, उसकी सहायता से क्या होगा कि इसमें जितना अगर हमने यहाँ पर जो विद्युत वाहक बल लगाया था उतना ही विद्युत वाहक बल सेकेंडरी जो कॉइल होती है उसमें उत्पन्न हो जाता है। और उसमें उत्पन्न होने के बाद में हमें जो सोर्स, जो सर्किट चलाना होता है उस सर्किट को हम सेकेंडरी कॉइल से जोड़ देते हैं। ये शर्त तब है जब इसमें इस पूरे प्रोसेस में कोई एनर्जी का लॉस ना हो रहा हो। अगर एनर्जी का लॉस हो रहा है तो हो सकता है कि उतना वोल्टेज यहाँ पर ना मिल पाए हमें, अदरवाइज उतना ही वोल्टेज मिल जाता है। बट हंड्रेड परसेंट तो ऐसा हो नहीं सकता कि एनर्जी का कोई लॉस ना हो, एनर्जी का थोड़ा बहुत तो लॉस होता ही होता है, ठीक है। तो इस तरीके से पूरा ट्रांसफार्मर काम करता है। अब मान लीजिए कि जो प्राइमरी कॉइल है, प्राइमरी कॉइल में फेरों की संख्या मान लीजिए कि एनपी है, सेकेंडरी में एनएस है। प्राइमरी में जो हमने विद्युत वाहक बल लगाया था, इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फोर्स जो लगाया था वो ईपी है और सेकेंडरी का ईएस है। तो यहाँ हम जरा समझेंगे कि अगर हम प्राइमरी में देखें तो प्राइमरी में जो इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फोर्स है वो इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फोर्स क्या होगा, ईपी बराबर आप जानते हैं ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना से भी आधारित है या फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधी नियम से भी हम निकाल सकते हैं। तो ये जाएगा minus NP delta phi B upon delta T और सेकेंडरी में इतना हो जाएगा। जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो ये E S upon E P is equal to N S upon N P आ जाएगा। इसका मतलब ये है कि इसमें जो प्रत्यावर्ती वोल्टेज स्थापित होता है या हम ये कहें कि प्रेरित विद्युत वाहक बल जो स्थापित होता है वो इस बात पर डिपेंड करता है कि फेरों की संख्या कितनी है। यदि फेरों की संख्या ज्यादा है तो ये ज्यादा उत्पन्न होगा, और फेरों की संख्या कम है तो ये प्रेरित विद्युत वाहक बल कम होगा। अगर मान लीजिए कि यदि ऊर्जा का ह्रास नगण्य हो, मतलब एनर्जी का लॉस नहीं हो रहा हो या ना के बराबर हो रहा हो, तो जो एनर्जी का लॉस अगर ना के बराबर हो रहा है तो प्राथमिक कुंडली में के सिरों के मध्य जो वोल्टेज स्थापित होगा, प्रत्यावर्ती वोल्टेज स्थापित होगा, वो इसमें लगाए गए विद्युत वाहक बल के बराबर होगा। यदि एनर्जी का लॉस बहुत कम हो रहा है, अगर एनर्जी का लॉस बहुत कम हो रहा है तो जो आपका प्रत्यावर्ती वोल्टेज यानी अल्टरनेटिंग वोल्टेज है जो, वो इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फोर्स के इक्वल होना चाहिए या होता ही है, ऐसा समझ लीजिए। अगर एनर्जी का लॉस ज्यादा होता है तो ऐसा नहीं होगा, इसमें डिफरेंस आ जाएगा। सिमिलरली तो इसी तरीके से हम कह सकते हैं कि V S upon V P is equal to E S upon E P is equal to N S upon N P is equal to R, और आर कहलाता है परिणमन अनुपात यानी ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो कहते हैं हम इसको, ठीक है। तो ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो का यहाँ से हम डेफिनेशन बना सकते हैं। दूसरी बात ये समझें, यहाँ पे लिखा हुआ आर एक नियतांक है जिसे हम परिणमन अनुपात कहते हैं यानी ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो कहते हैं। इसके बाद दूसरी बात ये समझे कि जो ऊंचाई ट्रांसफार्मर होता है यानी Step up transformer जो होता है उसके लिए जो ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो होता है वो ग्रेटर देन वन होता है और स्टेप डाउन के लिए लेस देन वन होता है यानी एक से छोटा होता है। तीसरी चीज हम ये समझेंगे कि मान लीजिए कि एनर्जी का लॉस बिल्कुल ना के बराबर है, अगर एनर्जी का लॉस ना के बराबर है तो जो इनपुट पावर था, जितना इनपुट पावर है उतना ही आउटपुट पावर होना चाहिए, ऐसा हमें मानना चाहिए। अगर एनर्जी का लॉस ना के बराबर है, आप बशर्ते एनर्जी का लॉस ना के बराबर तो नहीं होता है, बट अगर हम माने कि न, बिल्कुल ना के बराबर है यानी हंड्रेड परसेंट जीरो नहीं होगा, बट फिर भी हम ये माने कि बहुत लीस्ट है, तो उस कंडीशन में जो आउटपुट पावर आएगा वो आउटपुट पावर इनपुट पावर के बराबर होना चाहिए। तो यहाँ पर निकल करके आ जाएगा V S upon V P is equal to I P upon I S is equal to E S upon E P होता है, एन एस अपॉन एन पी होता है, इज इक्वल टू आर होता है। तो ये पूरी कहानी थी आपके ट्रांसफार्मर की। उम्मीद है कि ये आपको वीडियो बढ़िया पसंद आई होगी और पसंद आई हो तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।